Good morning student. Today is your subject English and English का chapter number one chapter name है day by day I float my paper boat यानी कि डे बाय डे दिन प्रतिदिन आई फ्लोट मैं तैराता हूँ माई पेपर बोट यानी कि कागज़ की नाव। तो let us go now I am start first lesson day by day दिन प्रतिदिन I float my paper boat मैं कागज़ की नाव को वन बाय वन एक एक करके down in the running stream यानी कि नीचे की ओर नीचे की ओर प्रभावित करता हूँ किसमें? रनिंग इन स्ट्रीम यानी कि छोटी नदी में या जलधारा में उसे बहाता हूँ। इन बिग ब्लैक लेटर बड़े बड़े काले अक्षरों में आई राइट माई नेम मैं अपना नाम लिखता हूँ। On them and the name of the village और अपने गाँव का नाम लिखता हूँ। किस पर? कागज़ की बोट पर। नाउ आई लिव और जहाँ मैं रहता हूँ, वो लिखता हूँ। I hope I hope that some I hope I hope that someone in some strange उम्मीद उम्मीद है कि कुछ अजीब भूमि में कोई land strange land will find them in now I am यानी कि उसे उम्मीद है किसको, उस बच्चे को कि that someone in some strange land will find them in now I am यानी कि उस बच्चे को उम्मीद है कि कोई उसे उस अजीब भूमि में कोई उसे ढूंढ लेगा और उसे पत मतलब कि उसे पता चल जाएगा कि वह बालक वहाँ है, यानी कि मैं यहाँ पर हूँ। नाउ I am यानी कि मैं यहाँ पर हूँ। I load my I load my little boat with Shivli यानी कि मैं अपनी छोटी नाव की शिवा शिवाली से लोड करता हूँ। क्या लोड करते हैं, क्या लोड करता है वो अपनी छोटी सी नाव में, कागज़ की नाव में? Flower from our garden and hope यानी कि हमारे बगीचे के फूल को, किसके फूल को? बगीचे के फूल को वो लोड करता है किसमें? बोट में। किसमें लोड करता है? बोट बोट में। I and hope that this blossom of the dawn will be carried care safely to land in the right यानी कि हमारे बगीचे में जो फूल की आशा है कि भोर इन खिल, खिलने को सही में उतरने के लिए सुरक्षित रूप से लिया जाएगा। यानी कि जो इस इस बच्चे ने इसमें ये कहा है कि this blossom of the dawn will be care cared safely to land इन द राइट सही तरीके से उस स्थान पर उसकी सुरक्षा की जाती है। ले जाया जाएगा, किसको ले जाया जाएगा? अच्छी तरीके से उस नाव को ले जाया जाएगा।